मैक्सिमम स्टूडेंट का डाउट है कि सर शॉर्ट नोट कैसे बनाए, क्या सर शॉर्ट नोट बनाने से सिलेक्शन होगा? तो इसका आंसर है ऐसा नहीं है, बिना शॉर्ट नोट के भी आपका सिलेक्शन हो सकता है। तो फिर शॉर्ट नोट की हमारे सिलेक्शन में क्या इंपॉर्टेंस है, क्या ही हमारे सिलेक्शन में हमारी हेल्प करते हैं? ठीक है, तो बिल्कुल शॉर्ट नोट आपके सिलेक्शन में आपकी हेल्प करेंगे। शॉर्ट नोट एक तरह से आपका इन्वेस्टमेंट है जो आपको एग्जाम के अंदर जो रिटर्न मिलेगा वो आपको रैंक की फॉर्म में इसका रिजल्ट मिलने वाला है। शॉर्ट नोट आपकी एक पर्सनल चीज है जो किसी से हम कॉपी नहीं कर सकते। हम साल भर पूरी मेहनत करते हैं, अच्छे से सिलेबस कंप्लीट करते हैं, सारा जितना भी लिटरेचर है वो हम पढ़ लेते हैं, पर लास्ट मोमेंट पे जाके रिवीजन टाइम पे हमको जरूरत पड़ती, यार इतना सारा सिलेबस हो गया है, अब इस सिलेबस को हम कैसे समराइज करें, क्या हमको करना है, हम बड़े कंफ्यूज हो जाते हैं। हमको लगता है कि सब कुछ बिखरा बिखरा सा है और सब कुछ मिक्स हो गया, हमको कुछ याद नहीं आ रहा। तो ऐसे टाइम पर बच्चों शॉर्ट नोट आपके लिए संजीवनी बूटी की तरह काम करते हैं। ठीक है, अब बात ये आती है कि सर शॉर्ट नोट कब बनाने हैं। तो चलो जी, अब हमको बात करते हैं शॉर्ट नोट कब बनाने हैं। तो जैसे आपका चैप्टर कंप्लीट हो उसके बाद आप अपना मॉड्यूल बना लीजिए, डी पी पी बना लीजिए, N C E R T, P Y की सब कुछ सोल्व कर लीजिए। जब आपको लगे कि मेरा चैप्टर अच्छे से तैयार हो गया तब आप शॉर्ट नोट बनाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट हम देखते हैं कि शॉर्ट नोट के लिए बनाने में सोर्स क्या होना चाहिए। तो नंबर वन आपके सोर्स जो है, नंबर वन क्लास के notes, second number N C E R T, third number पे मॉड्यूल। मॉड्यूल में केवल कॉन्सेप्ट लेने, क्वेश्चन के जो कॉन्सेप्ट है उनकी बात करेंगे, और एक आपके पी वाई क्यू है। ये आपका सोर्स हो गया। शॉर्ट नोट बनाने कैसे है, तो आपको क्या करना है, शॉर्ट नोट बनाते समय एक ए फोर साइज का जो पेपर है आप इसको तीन फोल्ड में डिवाइड कर लीजिए। शॉर्ट नोट के अंदर क्या क्या लेना है, नंबर वन, सबसे पहले तो शॉर्ट नोट के अंदर आप की पॉइंट्स लिखेंगे, सिंबल और फॉर्मूले लिखेंगे, डायग्राम लिखेंगे, वो भी सिंबॉलिक, प्रॉपर डायग्राम बनाने की कोई जरूरत नहीं है, या कोई ऑर्डर है उनको याद करने के लिए आप ट्रिक्स बना लीजिए, निमोनिक्स बना सकते हैं। शॉर्ट नोट बनाते समय आप उसके अंदर कोई डेफिनेशन और एक्सप्लेनेशन पार्ट नहीं लिखेंगे। ठीक है, आपके जो शॉर्ट नोट है ना वो एकदम एक्टिव होने चाहिए। शॉर्ट नोट बेटा कभी भी कंप्लीट नहीं होते हैं। जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे, जैसे जैसे आप आगे बढ़ेंगे, टेस्ट देंगे तो आपको कुछ क्वेश्चन ऐसे मिलेंगे जिसमें आपको कुछ नया सीखने को मिलेगा। तो जो भी नया पॉइंट आ रहा है, जो कंसेप्ट आपको मिला, आप अपने शॉर्ट नोट में ऐड करते चलें। ऐसे करके आप अपने शॉर्ट नोट को एक्टिव बना सकते हैं। ठीक है, एक काम और करें, जैसे आप शॉर्ट नोट आपने बना लिए, आप पेपर देंगे, जो आपके क्लास के टेस्ट होते हैं आप जब वो अटेम्प्ट करेंगे, आप जब मॉक टेस्ट देंगे तो आपका कोई क्वेश्चन गलत होता है ना, तो आप ये देखिए मेरा कौन से सब टॉपिक का क्वेश्चन गलत हुआ, तो आपके जो शॉर्ट नोट बने हुए हैं आप उसके अंदर उस सब टॉपिक का जो फॉर्मूला है जिसका आपका क्वेश्चन गलत हुआ है आप उसको हाईलाइट कर दीजिए। तो जब भी आप एग्जाम टाइम पे लास्ट मोमेंट पे रिवीजन करेंगे तो आपको पता रहेगा यार इस सब टॉपिक का क्वेश्चन मेरा गलत हुआ था, तो आप उसमें अच्छे से फोकस कर पाएंगे।
ये जितने भी पॉइंट्स बताए गए बच्चों, इनको ध्यान से समझ लेना और अच्छे से इनको फॉलो करके और अच्छे से शॉर्ट नोट बना लेना। ये जो आपके शॉर्ट नोट तैयार होंगे, जिनको हम बोले एक्टिव शॉर्ट नोट, इससे आपका एग्जाम टाइम पे जो रिवीजन है वो अच्छे से हो पाएगा। Thank you very much.